नमस्कार, मैं Vidya S S V education में आप सबका स्वागत करती हूँ। दोस्तों, जनवरी, फरवरी और मार्च एक ऐसा टाइम है जब लोगों को इन्वेस्टमेंट की बड़ी यादें ज़ोरों से आती हैं, जिसके पीछे में रीज़न है इन्वेस्टमेंट डिटेल सबमिट करना होता है और इसके बेसिस पे आपका टैक्स कैलकुलेशन किया जाता है। ऐसे इंपॉर्टेंट टाइम पर मार्केट में नया एन एफ ओ यानी न्यू फंड ऑफर आया है। इसका नाम है S B I retirement benefit fund. क्या है एन एफ ओ, क्या आपको इस स्कीम में स्कीम से टैक्स बेनिफिट मिलेगा, यह सारी बातें मैं आपको आज के इस वीडियो में बताऊंगी। वीडियो को एंड तक देखिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए।
उसके पहले दोस्तों, घर बैठे बैठे अगर आप स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट करने का सोच रहे हैं तो बिल्कुल सही सोच रहे हैं। जियो फेसबुक डील ने काफ़ी पॉजिटिव सेंटीमेंट क्रिएट किया है मार्केट में। इसके लिए आपको सबसे पहले एक डीमैट अकाउंट खोलना पड़ेगा और वो आप डिस्क्रिप्शन में दिए गए एंजल ब्रोकिंग के लिंक से खोल सकते हैं। एंजल ब्रोकिंग देश का number one full time broker है, जहां आप फ्री में चंद घंटों में अपना डीमैट अकाउंट ओपन करके ऑनलाइन ट्रेडिंग शुरू कर सकते हैं, वो भी बिल्कुल फ्री में। तो देर मत कीजिए और आज ही एंजल ब्रोकिंग से अपना अकाउंट खोलिए नीचे दिए गए लिंक से।
एन एफ ओ क्या है? एन एफ ओ का मतलब है न्यू फंड ऑफर। कोई भी एम सी यानी एसेट मैनेजमेंट कंपनी जब अपना नया स्कीम लॉन्च करती है उसको एन एफ ओ कहा जाता है। यह I P O की तरह ही है कुछ केसेस में, यानी एक लिमिटेड टाइम पीरियड के अंदर जो एम सी डिसाइड करेगा उसको उसी पीरियड में एन एफ ओ के इन्वेस्टमेंट करना होता है। एन एफ ओ इन्वेस्टमेंट window खत्म होने के बाद आपको फिर से एम सी के फिक्स किए हुए विंडोज़ में ही इन्वेस्टमेंट करने का ऑप्शन मिलेगा। एन एफ ओ कोई कंपनी तब लाती है जब उसको फंड की ज़रूरत होती है, या तो इक्विटी में इन्वेस्ट करने के लिए या फिर कोई और एक्सपेंसेस के लिए। यह है एन एफ ओ का पूरा फंडा। अब आते हैं S B I retirement benefit fund यानी एस बी आर एफ पे। एस बी आर एफ क्या है? S B R F S B I का नया एन एफ ओ है जिसमें आप third February two thousand twenty one तक इन्वेस्ट कर सकते हैं। एस बी आर एफ में इन्वेस्ट करने के लिए क्या क्या ऑप्शंस आपके पास है? एक है aggressive eighty to hundred percent equity, second है aggressive hybrid sixty five to eighty percent equity, third है conservative hybrid ten to forty percent equity, fourth है कंजर्वेटिव ट्वेंटी परसेंट तक इक्विटी में इन्वेस्ट करेगा। यह चार ऑप्शंस आपके लिए अवेलेबल है। स्ट्रेंथ एंड वीकनेसेस, इस फंड के पॉजिटिव एंड नेगेटिव इतने closely link with each other है कि अलग अलग बोलने से भी आपको समझ नहीं आएगा। तो पहले पॉजिटिव यह है कि अलग अलग रिस्क प्रोफाइल वाले इन्वेस्टर्स के अलग अलग प्लान्स एंड ऑप्शंस हैं। जो ज़्यादा एज है उनके लिए कंजर्वेटिव एंड हाइब्रिड कंजर्वेटिव वाला प्लान वर्क करता है। यंग इन्वेस्टर्स जो अभी investment and money growth aim कर रहे हैं उनके लिए aggressive and hybrid aggressive plan सही होगा। लेकिन उनके साथ जो बहुत बड़ा नेगेटिव है वो है ए टी सी के अंदर टैक्स बेनिफिट्स ना मिलना। एस बी आर एफ में आपको इमीडिएटली
ए टी सी के अंदर बेनिफिट नहीं मिलेगा। तो जो लोग सिर्फ टैक्स बचाने के लिए एस बी आर एफ में इन्वेस्ट करना चाहते हैं उनके लिए यह एक बहुत बड़ा नेगेटिव होगा और इस वजह से एस बी आर एफ को कुछ हद तक परेशानी भी फेस करनी पड़ सकती है। पाँच साल का लॉक इन पीरियड है, यंग इन्वेस्टर्स के लिए बहुत अच्छा ऑप्शन है, क्योंकि यंग इन्वेस्टर्स के लिए रिटर्न इंपॉर्टेंट होता है। और सबसे इम्पोर्टेंट यह है कि आपको अगर तीन साल के बाद लगा कि आपका प्लान चेंज करने कंजर्वेटिव में शिफ्ट करना है तो आप शिफ्ट कर सकते हैं, लेकिन आप जितनी बार ट्रांसफ़र करेंगे उतनी बार आपको कैपिटल गेन्स टैक्स देना पड़ेगा। यह एक नेगेटिव पॉइंट बन के उभर सकता है। हर एक ऑप्शन में आप गोल्ड ई टी एफ और फॉरेन सिक्योरिटीज़ दोनों में इन्वेस्ट कर सकते हैं। Fund manager Gaurav Mehta equity वाला पार्ट संभालेंगे और Dinesh Ahuja fix income part संभालेंगे। Mehta ji S B I multi asset allocation fund को भी संभालते हैं। जो लोग फॉरेन सिक्योरिटीज़ में इन्वेस्ट करना चाहते हैं उनका फंड संभालेंगे मोहित जैन। हर एक प्लान का इक्विटी पोर्टफोलियो का एक और पोर्टफोलियो होगा जो ग्रोथ स्टॉक्स पे इन्वेस्ट करे किया जाएगा। बाय एंड होल्ड स्ट्रेटजी के साथ इसका इम्प्लीमेंटेशन होगा। यह इन्वेस्टमेंट फिफ्टी परसेंट तक होगा, बाकी फिफ्टी परसेंट अलग अलग कंपनीज में इन्वेस्ट किए जाएंगे। यह कंपनीज को चूज़ किया जाएगा उसके business performance, micro economics factors और कई सारे ऐसे इंडिकेटर्स देख के। Aggressive and hybrid aggressive funds को triple A rated P S U and sovereign bonds में इन्वेस्ट किया जाएगा। क्या इसमें खतरा ज़्यादा होगा? बिल्कुल सही, मगर कंजर्वेटिव और हाइब्रिड कंजर्वेटिव प्लान्स में आपका इक्विटी पोर्टफोलियो का अमाउंट कम होगा, इसलिए रिस्क भी कम है और यानी ज़्यादा डरने वाली बात नहीं है। फिलहाल S B I retirement benefit fund एक versatile and flexible investment option provide कर रहा है। आपको क्या लग रहा है इसके बारे में कमेंट करके बताइए और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए।